Hello, good morning all of you. Welcome to my channel Innovative Creations in Basic Education.
आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। शिक्षक दिवस पर संपन्न होने वाली कुछ गतिविधियाँ और हमारे विचार आप सबके सम्मुख प्रस्तुत हैं।
शिक्षक होना अपने आप में एक गर्व का विषय है, क्योंकि शिक्षक एक ऐसी मशाल है जो खुद जलकर समाज को रोशनी देती है। शिक्षक एक ऐसा स्तंभ है जो स्वयं तो खड़ा रहता है, पर समाज को उसकी सही मंजिल तक पहुंचाता है। शिक्षक वो दर्पण है जिसमें समाज का चेहरा स्पष्ट देखा जा सकता है। शिक्षक वह मौजूदा तरकस है जिसका हर तीर उसके छात्र के भविष्य की दिशा निर्धारित करता है। शिक्षक सिर्फ वो नहीं होता जो बच्चों के दिमाग में तथ्यों और डायग्राम फार्मूलों को ठूस ठूस कर फिट कर दे। शिक्षक तो वो होता है जो अपने आचरण से अपने छात्रों को भविष्य में आने वाली चुनौतियों का सामना करना सिखाता है।
आज शिक्षक दिवस के अवसर पर हम आपको बगदाद के मशहूर खलीफा हारून रशीद के बेटे के बारे में एक किस्सा सुनाते हैं। हारून रशीद बगदाद के मशहूर खलीफा यानी बादशाह थे। उनका एक बेटा था। बादशाह ने शहज़ादे की तालीम और तरबियत के लिए एक उस्ताद साहब को लगा रखा था। वो रोज़ महल में आते थे और शहज़ादे को तालीम दिया करते थे। एक बार शहज़ादे की किसी गलती पर उस्ताद साहब ने उनकी पिटाई कर दी। शहज़ादा रोने लगा। उसी वक्त बादशाह के आने की खबर हुई। उस्ताद साहब डर गए कि शहज़ादा कहीं उनकी शिकायत न कर दे, लेकिन शहज़ादे ने फ़ौरन अपने आंसू पोंछ लिए। बादशाह आए, कुछ सवाल जवाब उस्ताद साहब से किए, कुछ शहज़ादे से किए और संतुष्ट होकर चले गए। तब उस्ताद साहब ने शहज़ादे से कहा कि मैं तो डर गया था कि कहीं तुम मेरी शिकायत ना कर दो। शहज़ादे ने जवाब दिया कि हमारे अब्बा ने हमें समझाया है कि ज़जर उस्ताद ज़महर पदर, यानी उस्ताद की मार माँ बाप के प्यार से बढ़कर होती है। वाह, क्या विचार थे उस दौर के।
इसीलिए कहा जाता है कि शिक्षक का सम्मान समाज का उत्थान है और शिक्षक का अपमान उस समाज का पतन, क्योंकि शिक्षक समाज का दर्पण होता है। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। नमस्कार।